हेलो एवरीवन, आज हम लोग फिर से जनवरी का पार्ट टू, जनवरी का पार्ट वन करंट अफेयर्स का सेशन हो चुका था। जनवरी के जो भी करंट अफेयर्स इंपॉर्टेंट है, जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो उसका पार्ट टू है। इसमें देख लीजिए। और अभी एग्जाम आने वाले में बहुत एग्जाम है, खास करके बीपीएससी है, स्टेट पीसीएस है, फिर एनटीपीसी है, ये सारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए आज का फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि करंट के साथ साथ आपका इंपॉर्टेंट स्टैटिक भी कवर होता है, तो उसको देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका कि <clears throat> first है कि किस देश की नेशनलिस्ट पार्टी की नेता रोबर्टा मेट्सोला को यूरोपीय संघ की संसद का अध्यक्ष चुना गया है। तो ये सबसे पहले इसका आंसर माल्टा हो जाएगा कि माल्टा की है वो। अब माल्टा के बारे में देखते हैं कि माल्टा, हो सकता है माल्टा चर्चा में है, तो इसकी राजधानी, इसकी अवस्थिति, तो इसको जियोग्राफी से कनेक्ट करके देखते हैं। तो सबसे पहले माल्टा जो है यूरोप, यूरोप महाद्वीप में अवस्थित एक क्या है, देश है। यूरोप महाद्वीप में अवस्थित एक देश है, ठीक है। अब इसका राजधानी अगर पूछे कि इसकी राजधानी क्या है, तो वेलेट्टा, वेलेटा इसकी राजधानी है। और अगर इसकी करेंसी पूछे तो क्या है, यूरो। तो ये ध्यान रखना है कि माल्टा यूरोप महाद्वीप में अवस्थित एक देश है जिसकी राजधानी वेलेट्टा है और करेंसी यूरो है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है कि प्रत्येक साल, नेक्स्ट है कि प्रत्येक साल किस दिन राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल, जिसको इंग्लिश में एनडीआरएफ का स्थापना दिवस मनाया जाता है, तो इसका स्थापना दिवस 19 जनवरी को मनाया जाता है। 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है 12 जनवरी को, और 1 मई को मजदूर दिवस मनाया जाता है। तो सबसे पहले है कि एनडीआरएफ, एनडीआरएफ इसके बारे में भी देखते हैं। इसका फुल नेम अगर पूछे तो इसका फुल नेम है national, national disaster, disaster response force, इसका फुल नेम है। अब अगर इसकी स्थापना का डेट पूछे कि इसकी स्थापना कब हुई है, तो देखिए इसकी स्थापना अधिनियम, अगर अधिनियम पूछे तो अधिनियम 2005 के तहत, अधिनियम 2005 के तहत धारा 44, कौन सी धारा अगर पूछे तो 44 अधिनियम पूछे तो 2005, और अगर इसकी स्थापना डेट पूछे कि कब से यह स्टार्ट हो गया तो 2006 में। और अगर यह पूछे कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ है तो इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है, तो यह भी ध्यान रखिएगा इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। सबसे पहले डिजास्टर, जो आपदा, जो हमारे देश में आपदा आती है तो उससे निपटने के लिए, उससे निपटने का, उस पे काम करने का <clears throat> काम किसका है, एनडीआरएफ का है। और इसके अंतर्गत बीएसएफ पुलिस आते हैं, सीआरपीएफ आते हैं, ये सारे फोर्स को भेजा जाता है। क्या क्या उस टाइम आपदा के टाइम जो भी परेशानियां होती है उसको दूर करने के लिए, तो एनडीआरएफ के बारे में इतना ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में जारी मॉर्निंग कैशल्ट पॉलिटिकल इंटेलिजेंस के विश्व के तेरह नेताओं में सबसे पॉपुलर नेता कौन है? तो सबसे पॉपुलर नेता कौन है? नरेंद्र मोदी जी। तो ध्यान रखिएगा सबसे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मॉरिशस मॉरिशस के बारे में अगर पूछे कि मॉरिशस सरकार ने अपने मेट्रो एक्सप्रेस परियोजना का नाम किनके नाम पे किया है, तो किनके नाम पे अगर यह पूछे तो महात्मा गांधी के नाम पे। किसके? महात्मा गांधी के नाम पे। मॉरिशस अफ्रीका में अवस्थित एक देश है, मॉरिशस अफ्रीका में अवस्थित एक देश है। तो इसकी राजधानी अगर पूछे, और मॉरिशस काफी चर्चा में है, तो यह भी देखना है इसकी राजधानी पोर्ट लुई है, इसकी राजधानी पोर्ट लुई है और यह अफ्रीका महाद्वीप में अवस्थित है। और अगर इसकी मुद्रा की बात की जाए कि इसकी मुद्रा क्या है, तो याद रखिएगा मॉरिसियाई रुपया, मॉरिसियाई मॉरिसियाई रुपया इसकी क्या है, करेंसी है, तो ये ध्यान रखना है। और महात्मा गांधी, ब्रिटेन में भी एक सिक्का, हाल ही में कुछ दिन पहले की ये न्यूज थी कि ब्रिटेन में सबसे पहला ओश्वेत ओश्वेत व्यक्ति कौन थे जिसका जिसका पिक फोटो ब्रिटेन के सिक्के पे लगाया गया था, तो वो महात्मा गांधी ही थे, तो यह भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड कंपनी, बहुत ही महत्वपूर्ण ये एक लिमिटेड कंपनी है, जो है एक ने एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर किस देश को बेचने का समझौता किया है, तो यह किसको, मॉरिशस को, मॉरिशस को जो है बेचने का समझौता किया है। अब देखिए हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड कंपनी, इसकी अगर स्थापना पूछे कि इसकी स्थापना का, इसकी स्थापना पूछे कि कब हुई है, तो इसकी स्थापना <coughs> इसकी स्थापना अगर पूछे तो 1940 में हुई है। और अगर इसका हेडक्वार्टर पूछे कि इसका हेडक्वार्टर क्या है, तो इसका हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है, कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु में इसकी हेडक्वार्टर है। अब क्वेश्चन आपसे पूछेगा कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स कंपनी भी बहुत चर्चा में है, भारत सरकार का यह कंपनी है और यह बनाता क्या है, तो एयर एयरक्राफ्ट बनाता है, हेलीकॉप्टर बनाता है। कौन? तो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स कंपनी। ध्यान रखिएगा कि सुखोई सुखोई थर्टी जो रूस के द्वारा खरीदा गया था, उसमें भी हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स कंपनी जो है अपने तरफ से बहुत सारे बहुत सारे आकृति उसमें काम जोड़ता है, जिस जिससे वह और भी ज्यादा शक्तिशाली बन जाता है।
तो यह भी ध्यान रखिएगा, यही वो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स कंपनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस देश की पहली ट्रांसजेंडर डॉक्टर, ट्रांसजेंडर डॉक्टर की अगर बात करें और उसका नाम अगर पूछे क्या है तो सारा गिल, ये पाकिस्तान की है और नाम क्या है तो सारा गिल, पहला ट्रांसजेंडर क्या है, डॉक्टर है, कहाँ की, तो पाकिस्तान की। नेक्स्ट है कि हाल ही में भारत के किस टेनिस सुपरस्टार ने खेल से संन्यास लेने की घोषणा की है, तो सानिया मिर्जा। किसके द्वारा? सानिया मिर्जा के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किसे एयर इंडिया लिमिटेड का एक प्रबंधक नियुक्त किया है, जिसको सीएमडी भी बोलते हैं, तो यह ध्यान रखना है विक्रम देवदत्त। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में नारायण देवनाथ की मृत्यु हुए, ये किससे संबंधित थे? देखिए मृत्यु से, मृत्यु से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछता है, तो ये किससे, तो ये एक कार्टूनिस्ट थे, ये क्या थे, एक कार्टूनिस्ट थे, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डेनिस अलीपोव को किस देश में रूस का नया राजदूत नियुक्त किया गया है, तो भारत में। कहाँ पे, तो भारत में जो है इसको नियुक्त किया गया है, तो ये ध्यान रखना है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डेनिस अलीपोव को, अरे कुछ हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डेनिस अलीपोव को किस देश में रूस का नया राजदूत नियुक्त किया गया है, तो किस देश का, तो भारत का, ध्यान रखना है, भारत का जो है इन्हें राजदूत नियुक्त किया गया है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, भारत का। अब देखिए किसी भी भारत में जो है कोई भी राजदूत की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है, तो राष्ट्रपति के द्वारा। राज, यह क्वेश्चन अगर पूछे कि राजदूत की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है, किसके द्वारा अगर की जाती है, तो भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। अभी हाल ही में चर्चा में है यूक्रेन, भारत के यूक्रेन में भारत का राजदूत किसे नियुक्त किया गया है, तो हर्ष जैन को। किसको? हर्ष जैन जी जो हैं अभी भारत की तरफ से यूक्रेन में राजदूत के रूप में के पद पे तैनात हैं। नेक्स्ट है कि निम्न में से कौन सा हाईकोर्ट न्याय घड़ी न्याय घड़ी स्थापित करने वाला देश का प्रथम हाईकोर्ट बना है, तो ये कौन सा, गुजरात हाईकोर्ट, ये गुजरात हाईकोर्ट हो जाएगा। और अगर क्वेश्चन आपसे पूछे कि पेपरलेस, पेपरलेस हाईकोर्ट अभी हाल ही में कौन हुआ है, तो केरल हाईकोर्ट अगर पूछेगा तो इसका आंसर केरल हाईकोर्ट हो जाएगा। और अगर पूछे दोस्त कि पेपरलेस विधानसभा कौन सा है, अगर यह क्वेश्चन आपसे पूछेगा कि पेपरलेस विधानसभा कौन है, तो ये हो जाएगा नागालैंड विधानसभा, लैंड विधानसभा अभी हाल ही में पेपरलेस विधानसभा हुआ है। तो इससे रिलेटेड आपसे तीन क्वेश्चन पूछ सकता है कि न्याय घड़ी कौन हाई तो गुजरात न्यायालय, पेपरलेस हाईकोर्ट पूछे तो केरल हाईकोर्ट, पेपरलेस विधानसभा पूछे तो क्या हो जाएगा? नागालैंड। और टोटल भारत में हाईकोर्ट की संख्या कितनी है? तो 25। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने निजी क्षेत्र में स्थानीय निवासियों के लिए 75% नौकरियों को आरक्षित किया है? तो हरियाणा के द्वारा। किसके द्वारा? हरियाणा सरकार के द्वारा। और तो यहाँ पे जो है 75% नौकरी को क्या किया गया है? आरक्षित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस राज्य सरकार ने सिविल सेवा परीक्षा में, सिविल सेवा परीक्षा में जो स्टेट पीसीएस होता है, सीमा को बत्तीस, बत्तीस साल से 38 साल कर दिया। यानी कि एज लिमिट जो थी पहले 32 साल थी, लेकिन अब क्या किया है? 38 साल कर दिया है। तो वो कौन सा राज्य था? तो ओडिशा है। कौन सा? ओडिशा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है कि हाल ही में किस प्रसिद्ध पर्यावरणविद जिनका नकिया नाइनटी एट्टी नाइन साल में क्या हो गया है? मृत्यु हो गया है, तो कौन सा हो जाएगा? एम के प्रसाद जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत और किस देश की नौसेना ने हाल ही में अरब सागर में पासिंग एक्सरसाइज किया है? पासिंग एक्सरसाइज अगर पूछे कि ये किसके द्वारा किया गया है, तो पासिंग एक्सरसाइज, पासिंग एक्सरसाइज तो भारत और रूस के बीच। किसके बीच? भारत और रूस के बीच। कौन सेना थे इसमें? तो नौ सेनाएं थे। कौन नौ? तो नौ सेनाएं। कहाँ पे हुआ है? तो अरब सागर में। कहाँ पे? अरब सागर में। और अगर अभी हाल ही में चर्चा में है धर्म गार्जियन पूछे कि धर्म गार्जियन कौन है, तो धर्म गार्जियन में भारत और जापान है, भारत और जापान है। तो दो एक्सरसाइज याद रखिएगा। जीमैक्स अगर पूछे तो भारत और जापान है, स्लिनेक्स पूछे तो भारत और नेपाल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, स्लिनेक्स भारत और श्रीलंका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस देश ने भारत के साथ ब्रह्मोस मिसाइल खरीदने का समझौता किया है? कौन सी मिसाइल? ब्रह्मोस मिसाइल। तो कौन? <clears throat> तो फिलीपींस। फिलीपींस जो है भारत से ब्रह्मोस मिसाइल लेने की क्या की है? बात की है। फिलीपींस की अगर राजधानी पूछे कि फिलीपींस की राजधानी क्या है, राजधानी क्या है, तो याद रखिएगा मनीला। मनीला यहाँ की राजधानी है। और अगर यहाँ से पूछे कि किस महाद्वीप में है, तो किस महाद्वीप में है, तो अफ्रीका महाद्वीप में। यह भी कभी-कभी क्वेश्चन पूछेगा आपसे कि किस महाद्वीप में अवस्थिति है जियोग्राफी से। और कोई भी एग्जाम हो, यहाँ तक कि स्टेट पीसीएस में एक राज्य, एक देश की राजधानी ज़रूर पूछता है और करेंसी, एक की एक क्वेश्चन करेंसी से रहेगा और एक क्वेश्चन राजधानी से रहेगा। तो सारे ध्यान में रखना है और अक्सर वही राजधानी पूछा जाता है जो क्या रहती है, चर्चाएँ में रहती है। तो देखिएगा, राजधानी फिलीपींस की मनीला हो जाएगी। फिलीपींस में एक लूजोन आइलैंड है जो काफ़ी चर्चा में रहता है। अब देखिए किस महाद्वीप में है तो फिलीपींस अफ्रीका में नहीं, एशिया में है। एशिया महाद्वीप में ये ध्यान रखना है कि फिलीपींस एशिया महाद्वीप में है। फिलीपींस एशिया में है। नौरोबी केन्या है अफ्रीका में, लेकिन फिलीपींस एशिया में है। आगे देखना है, मनीला में एक एशियाई डेवलपमेंट बैंक का सबसे महत्वपूर्ण एक अगर पूछे कि, और दूसरी बात है कि इसकी अगर मुद्रा पूछे कि इसकी मुद्रा क्या होती है तो इसकी मुद्रा पीसो है, फिलीपींसी पीसो। याद रखना है, फिलीपींसी पीसो फिलीपींसी पीसो इसकी क्या है, मुद्रा है, पीसो याद रखना है, फिलीपींसी पीसो। और एडीबी एडीबी बैंक का मुख्यालय भी कहाँ पे है? फिलीपींस में ही है। तो यह ध्यान रखना है, एडीबी बैंक का भी मुख्यालय फिलीपींस में है। तो फिलीपींस एशिया महाद्वीप में अवस्थित है, राजधानी मनीला है, मुद्रा फिलीपींस पीसो है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में जारी फोर्ब्स की सर्वाधिक कमाई करने वाली दस मतलब शीर्ष दस महिलाओं में खिलाड़ियों का प्रथम स्थान नाओमी ओसाका का है। नाओमी ओसाका का क्या है? प्रथम स्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि भारतीय सेना दिवस क्या है? भारतीय सेना दिवस कब मनाया जाता है? और भी एक क्वेश्चन ध्यान रखिएगा, दिवस से भी क्वेश्चन आपसे पूछेगा। तो भारतीय सेना दिवस कब मनाया जाता है? पंद्रह जनवरी को, पंद्रह जनवरी को। और अगर आठ अक्टूबर को पूछे तो कौन सी सेना? नौ सेना दिवस मनाया जाता है आठ अक्टूबर को। नौ सेना दिवस आठ अक्टूबर को मनाया जाता है। पंद्रह जनवरी की बात करें तो राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है, राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। 9 जनवरी की बात करें कि 9 जनवरी को क्या होता है तो भारतीय प्रवासी दिवस मनाया जाता है, भारतीय प्रवासी दिवस मनाया जाता है। अगर पूछे कि 8 मार्च को क्या होता है तो <coughs> अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है 8 मार्च को। तो यह भी ध्यान रखना है। एक मई को अगर पूछे कि एक मई को क्या मनाया जाता है तो श्रमिक दिवस यानी कि मजदूर दिवस। तो यह सब भी दिवस आपको कुछ कुछ इंपॉर्टेंट याद रखना पड़ेगा। यूनेस्को ने भारतीय धरोहर का विवरण निम्न में से किस भाषा में छापने की सहमति दे दी है? तो हिंदी भाषा में।
देखिए यूनेस्को, यूनेस्को काफी चर्चा में है। तो यूनेस्को की अगर बात करें कि इसकी स्थापना कब हुई है, इसकी स्थापना कब हुई है, तो 1945 को। अगर इसका पूछे कि हेडक्वार्टर कहाँ है तो पेरिस में, पेरिस, पेरिस कहाँ है तो फ्रांस में। अगर यह भी क्वेश्चन पूछे पूछे पेरिस में, और अगर इसमें ये क्वेश्चन इसमें पूछे कि इसमें भारत में टोटल कितने साइट्स हैं, तो भारत में यूनेस्को अपने धरोहर में कितने साइट को लिया है, तो 40 साइट को लिया है। तो यह भी ध्यान रखना है। अब देखिए, अब इसमें टोटल मेंबर की अगर बात करें कि इसमें टोटल कितने देश का मेंबरशिप है, तो 195 का। और एसोसिएटिव अगर सहायक सदस्य के रूप में कौन है, 10 एसोसिएटिव सदस्य है, एसोसिएटिव सदस्य टोटल एक सौ पंचानवे है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संयुक्त राष्ट्र ने चालू वित्त वर्ष में भारत की आर्थिक वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहने की अनुमान लगाया है। इकोनॉमिक्स से जो भी क्वेश्चन पूछा जाता है करंट से ही रिलेटेड क्वेश्चन पूछेगा तो 6.5%। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दक्षिण अफ्रीका में टेस्ट क्रिकेट में शतक लगाने वाले पहले भारतीय विकेट कीपर कौन हो जाएंगे, ऋषभ पंत। खेल से रिलेटेड पहले ही वीडियो अपलोड कर दिया गया है, तो जितने भी खेल, खेल से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो सबको एक बार फिर से एग्जाम से जाने से पहले एक बार जरूर देख लीजिएगा। नेक्स्ट है कि माया एंजेलो किस देश के सिक्के पर दिखाई देने वाली पहली अश्वेत महिला है, तो अमेरिका। देखिए एक बात याद रखना है, अगर अमेरिका में पूछे सबसे पहले अश्वेत सिक्का पे किसका नाम दिया गया है, तो माया एंजेलो का, माया एंजेलो का। लेकिन अगर ब्रिटेन में पूछे कि ब्रिटेन के सिक्के पर सबसे पहले अश्वेत पुरुष का क्या नाम कौन है, तो महात्मा गांधी, महात्मा गांधी। ये क्या हो जाएंगे, ब्रिटेन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एनडीटीवी के किस मशहूर पत्रकार को 14 जनवरी 2022 को दिल के दौरा पड़ने पे निधन हो गया, तो कौन हो जाएगी, कमाल खान। <coughs> देखिए हेनले पासपोर्ट इंडेक्स, ये जो है किस देश का पासपोर्ट कितना मजबूत है उसको लेके ये प्रदर्शन होता है, ये जारी किया जाता है। तो फर्स्ट नंबर पे भारत और सिंगापुर है, और अगर वही सेकेंड नंबर पे बात करें तो दक्षिण कोरिया, कौन, दक्षिण कोरिया और जर्मनी है। ये ध्यान रखना है, फर्स्ट सेकेंड नंबर पे दक्षिण कोरिया और जनवरी ये जर्मनी है, कौन, जर्मनी है। और अगर भारत का पूछे कि भारत किस रैंकिंग में है, तो भारत 83 रैंकिंग में है। और एक बात ध्यान रखिएगा कि प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक, वर्ल्ड प्रेस स्वतंत्रता जो फ्रीडम है, वर्ल्ड प्रेस में भारत की रैंकिंग अब 150 आ गई है। क्या है? प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक। प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में पहले भारत की रैंकिंग 142 थी, यानी कि 142 थी, लेकिन 2022 में अभी हाल ही में जो सूचकांक जारी हुआ है उसमें प्रेस स्वतंत्रता में भारत की रैंकिंग 150वें स्थान पे आ गई है, तो यह ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के नए अध्यक्ष कौन है? इसरो। क्या है? इसरो। इसरो के नए अध्यक्ष कौन है? एम एस सोमनाथ हैं। कभी कभी क्वेश्चन घुमा के आपसे पूछेगा कि इसरो के जो नए अध्यक्ष एस सोमनाथ हैं ये किनके जगह पे आए हैं? तो के सिवान जी के जगह पे। किनके? के सिवान जी के जगह पे। इसरो का पूछे कि इसरो का जो है हेड क्वार्टर कहाँ है? तो बेंगलोर में, बेंगलुरु में जो है इसका हेड क्वार्टर है, तो यह ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में भारतीय रेलवे ने यात्रियों के खोए हुए सामान को ट्रैक करने के लिए मिशन अमानत, किसका? मिशन अमानत का जो है प्रारंभ किया है। नेक्स्ट है कि राष्ट्रीय युवा दिवस, तो 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है, किसके? तो जन्म दिवस पे, तो स्वामी स्वामी विवेकानंद, स्वामी विवेकानंद जी के जन्म अवसर पे। अब सबसे पहले यह भी क्वेश्चन आपका रहेगा कि जन्म कब हुआ था, तो 12 जनवरी अठारह में इनका जन्म हुआ है। जन्म जब जाने तो मृत्यु भी देख लेते हैं। मृत्यु 4 जुलाई, क्या मृत्यु 4 जुलाई 1902 ईस्वी में इनकी मृत्यु हुई थी। सबसे इनका फेमस चीज क्या है कि जब शिकागो में, अमेरिका के शिकागो में जब धर्म सम्मेलन हुआ था तो भारत में, भारत की ओर से अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में कहाँ पे? शिकागो में, कहाँ पे? शिकागो में धर्म सम्मेलन पे ये भारत के तरफ से गए थे और वहां पे किस धर्म पे? सनातन धर्म पे। किस पे? सनातन धर्म पे बोलने का इनको क्या मिला था? मौका मिला था सनातन धर्म में। सबसे क्वेश्चन इन, अगर पूछे कि इनके गुरु कौन है तो रामकृष्ण परमहंस जी। कौन है इनके गुरु? रामकृष्ण परमहंस जी जो है इनके गुरु हैं। और अगर पूछे कि ये रामकृष्ण मिशन की स्थापना कौन किए हैं, रामकृष्ण मिशन की भी अगर स्थापना पूछे ये कौन किए हैं तो स्वामी विवेकानंद ही किए हैं। कौन हो जाएंगे? विवेकानंद जी। देखिए दोस्त, कभी कभी क्वेश्चन आपसे पूछेगा कि स्वामी विवेकानंद जी का एक्चुअल में नाम क्या था, रियल नाम क्या था, तो नरेंद्र दत्त। नरेंद्र दत्त उनका क्या था? नाम था, वास्तविक नाम नरेंद्र दत्त था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस देश के मैरीलैंड अस्पताल में डॉक्टरों ने एक मरीज की जान बचाने के आखिरी प्रयास से सुअर का दिल उस पर क्या क्या प्रतिस्थापित प्रत्यारोपण किया है, तो वो कौन सा हॉस्पिटल है? अमेरिका का हॉस्पिटल है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस देश ने 18 साल से छोटी लड़की के विवाह पर कानून बनाकर प्रतिबंध लगा दिया है? तो फिलीपींस के द्वारा। किसके द्वारा? फिलीपींस के द्वारा। फिलीपींस के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है। 30 जनवरी को अगर बात करें तो 30 जनवरी 1948 को गांधी जी की मृत्यु हुई थी, तो शहीद दिवस के रूप में 30 जनवरी मनाते हैं। 12 जनवरी तो याद ही है, 12 जनवरी युवा दिवस, राष्ट्रीय युवा दिवस मनाते हैं। और 8 ये 9 जनवरी को भारतीय प्रवासी दिवस मनाया जाता है। क्यों? क्योंकि 9 जनवरी उन्नीस सौ, उन्नीस सौ पंद्रह को भारत, महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत आए थे। यहाँ पे आने के बाद 1916 ईस्वी में जो लखनऊ अधिवेशन हुआ था, कांग्रेस का जो लखनऊ अधिवेशन हुआ था, वहां पे गांधी जी की, गांधी जी भी गए थे उस अधिवेशन में, और बिहार से राम राजकुमार शुक्ल जी गए थे, वहां से पे उनकी मुलाकात होती है। और भारत में किसान, नील किसान से पीड़ित जो किसान थे उसके बारे में गांधी जी को बोलते हैं। और गांधी जी जब आए थे दक्षिण अफ्रीका से तो उसी टाइम बहुत चर्चा में रहते थे, तो वहां पे यहाँ के किसानों की व्यथा सुनाते हैं और भारत आने का आमंत्रण देते हैं, निमंत्रण देते हैं। उसके बाद 1917 में गांधी जी का भारत में पहला सत्याग्रह कौन था? चंपारण सत्याग्रह, तो ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पेट्रोलियम निर्यातक देशों के संगठन ओपेक, देखो अगर आपसे पूछे कि ओपेक क्या है तो देखिए तेरह, तेरह देशों का ऐसा संगठन है जो क्या करता है, पेट्रोलियम का निर्यातक है। पेट्रोलियम, पेट्रोलियम निर्यातक तेरह देशों का यह एक संगठन है, यह ध्यान रखना है ओपेक। अब अगर पूछे इससे कि इसकी स्थापना कब हुई है, इसकी स्थापना कब हुई है तो 1960 में। अगर इसका हेडक्वार्टर पूछे कहाँ है तो वियना में। कहाँ पे? वियना। वियना कहाँ है? ऑस्ट्रिया में। ऑस्ट्रिया में वियना है, तो यह ध्यान रखना है। वियना में इसका हेडक्वार्टर है, स्थापना 1960 में हुआ है। ओपेक तो टोटल तेरह देशों का यह एक समूह है जो कि पेट्रोलियम का निर्यातक, पेट्रोलियम का उत्पादक है। तो जैसे ईरान, इराक, ये सारे, और कहाँ पे, तो ये ध्यान रखना है, तो ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि खेलो इंडिया 2023 के मेजबानी किस राज्य को सौंपी गई थी? तो मध्य प्रदेश को। किसको? मध्य प्रदेश को सौंपी गई है। लेकिन अगर पूछे कि खेलो इंडिया, लेकिन पूछे खेलो इंडिया दो हजार ये बाईस की मेजबानी किसके द्वारा की गई थी, तो याद रखिएगा किसके द्वारा? हरियाणा के द्वारा, हरियाणा के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस देश ने 12 से 15 साल के बच्चों को बूस्टर डोज देने की अनुमति दी है? कोविड कोविड नाइन्टीन कोविड नाइन्टीन से जो है, इसी से रिलेटेड बूस्टर डोज है, किस देश के द्वारा? तो अमेरिका के द्वारा। किसके द्वारा? तो अमेरिका के द्वारा। ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जल संरक्षण प्रयासों में जल शक्ति मंत्रालय की तरफ से किस राज्य को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो किसको? उत्तर प्रदेश को प्रथम स्थान है। और अगर सेकेंड नंबर में पूछे कि सेकेंड स्थान किसका है, तो राजस्थान का। सेकेंड में कौन है? राजस्थान है। नेक्स्ट है कि भारतीय प्रवासी दिवस कब मनाया जाता है? तो 9 जनवरी। क्यों मनाया जाता है? तो 9 जनवरी 1915 को दक्षिण अफ्रीका से भारत आए थे कौन? महात्मा गांधी जी। हाल ही में किस देश ने एक हाइपरसोनिक मिसाइल का परीक्षण किया है? हाइपरसोनिक मिसाइल का है तो कौन किया है? उत्तरी कोरिया के द्वारा। किसके द्वारा? उत्तर कोरिया के द्वारा इसकी क्या किया की गई है? परीक्षण किया गया है सफलतापूर्वक, यह भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि केंद्र सरकार ने जनगणना जनगणना 2021 में होने वाला था, 2021 में होने वाला था, लेकिन कोविड 19 के चलते इसको स्थगन कर दिया गया। लेकिन कब तक? जनगणना तो होगा, क्यों? तो कब तक किया गया था? तो याद रखिएगा सितंबर 2022 तक, सितंबर 2022 तक इसको स्थगित किया गया है। फिर जनगणना आपकी स्टार्ट हो जाएगी। जनगणना से रिलेटेड हिस्ट्री से कुछ क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। सबसे पहला पूछेगा कि पहला जनगणना, पहला जनगणना किसके कार्यकाल में हुआ था? तो सबसे पहले कौन थे? लॉर्ड मेयो थे, लॉर्ड मेयो थे। और कब हुआ था? तो 1872 में, 1872 में पहली जनगणना तो हो गई। लेकिन एक और क्वेश्चन आपसे पूछेगा कि नियमित जनगणना किसके कार्यकाल से स्टार्ट हुआ है? या अगर पूछे कि नियमित जनगणना, नियमित जनगणना किसके कार्यकाल से स्टार्ट हुई है, तो याद रखना है लॉर्ड रिपन, लॉर्ड रिपन 1881 में। रिपन और लिटन में ध्यान रखिएगा, रिपन के कार्यकाल में नियमित जनगणना स्टार्ट हुई है और कब? तो 1881 ईस्वी में। क्वेश्चन आपसे पूछेगा कि स्वतंत्र भारत की पहली जनगणना कब से हुई? स्वतंत्र भारत की पहली जनगणना कब से हुई? तो 1951 में। जनगणना होती कितने साल में है? तो 10 साल में। कितने साल में? 10 साल में। तो जनगणना से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन ये सारे पूछे जाएंगे हिस्ट्री से रिलेट करके। नेक्स्ट क्वेश्चन है आईएसए, देखिए इंटरनेशनल सोलर अलायंस में कौन सा देश नया जुड़ा है? नया जुड़ा है। सबसे पहले आईएसए के बारे में देखते हैं। आईएसए जो है इंटरनेशनल सोलर अलायंस एक संगठन है। क्वेश्चन आपसे पूछेगा कि इसका हेड क्वार्टर कहाँ, नहीं, सबसे पहले इसकी स्थापना कब हुई है? तो इसकी स्थापना 2015 में हुई है, 2015 में हुई है। किसके किसके साथ, मतलब किसकी मदद से? तो भारत और फ्रांस, भारत और फ्रांस जो है इसमें मुख्य किराएदार है।
तो भारत और फ्रांस की मदद से 2015 में आईएसए की स्थापना हुआ है। हेडक्वार्टर अगर पूछे तो गुरुग्राम, गुरुग्राम। और कहाँ है ये? तो हरियाणा में। अंतरराष्ट्रीय लेवल पे यह एक पहला संगठन है जिसका कि हेडक्वार्टर हमारे भारत में है। क्या? हमारे भारत में है। तो इसका अगर नया सदस्य पूछे, यानी कि ये 102वां सदस्य अगर पूछे तो ये हो जाएगा एंटीगुआ और बारबुडा। लेकिन अगर पूछे आपसे कि 101वां सदस्य कौन है तो अमेरिका हो जाएगा। अमेरिका 101वां है, तो यह भी ध्यान रखना है। 101वां और 102वां में ध्यान रखना है। 101वां अगर बोलेगा तो अमेरिका आंसर मारिएगा, लेकिन 102वां सदस्य अगर पूछे तो एंटीगुआ और बारबुडा आंसर होगा। और इसकी स्थापना पूछे 2015 में। और अगर पूछे कि इसमें जो है किस रीजन के सबसे ज्यादा देश शामिल है तो ट्रॉपिकल रीजन के। कौन? ट्रॉपिकल रीजन के। मान लिया जाए ये आपका पृथ्वी है तो ये क्या है? ये कर्क रेखा है, ये भूमध्य रेखा है, ये मकर रेखा है। तो इस जोन में जितने भी कंट्री हैं इसके पहले सदस्य होते थे। तो ये कौन सा रीजन हो जाता है? इसी को बोलते हैं ट्रॉपिकल रीजन, ट्रॉपिकल रीजन। तो <clears throat> ध्यान रखिएगा कैप्रिकॉन और कैंसर के बीच में जो भी देश है वो इसका सदस्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विनोद कन्नर ने किस एयरलाइंस के सीईओ का पदभार तो विस्तारा, किसका? नेक्स्ट है कि हाल ही में किस टीम ने न्यूजीलैंड के खिलाफ 21 साल में अपना प्रथम टेस्ट जीता? तो कौन हो जाएगा? बांग्लादेश। कौन? बांग्लादेश हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यूको बैंक ने नए एमडी एवं सीईओ किसे बनाया है? कौन? यूको बैंक। तो ये देखिएगा सोमा शंकर प्रसाद को। इसका आंसर सोमा शंकर प्रसाद हो जाएगा। तो आज हम लोग टोटल 41 क्वेश्चन का डिस्कशन किए हैं। आगे हम लोग अप्रैल का फिर करंट अफेयर्स दो पार्ट में आएगा। तो एकदम ये सारे जितने भी जनवरी का भी करवा दिए, फरवरी करवा दिए, मार्च करवा दिए, अब अप्रैल का आएगा, फिर उसके बाद दिसंबर का देखेंगे। तो चलिए, तो और इंडेक्स, सैन्य अभ्यास और दो दिन बाद ऑस्कर अवार्ड आएगा, उस ऑस्कर अवार्ड और फिर नोबेल पुरस्कार, ये सारे से और खेल से रिलेटेड भी वीडियो अपलोड हो चुका है। तो तब तक आप लोग देखते रहिए, पढ़ते रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुद को मोटिवेट कीजिए। सेल्फ मोटिवेट रहिएगा तो डिमोटिवेट कभी नहीं होइएगा, लेकिन अगर किसी और के जरिए मोटिवेट होते हैं तो उसकी आयु लंबी नहीं होती है। इसलिए कोशिश कीजिए खुद मोटिवेट रहिए और पढ़ते रहिए। चलिए, thank you.